Students welcome in math class chapter हमारा सेकंड Polynomials exercise 2.5 sum number 10 करेंगे आज हम। सम नंबर 10 है फैक्टराइज करना। फैक्टराइज मीन्स गुणा के टुकड़े या गुणनखंड, यानी इसको हमने मल्टीपल फॉर्म में राइट करना है। अब इसको देखते हमें क्लियर होता है कि y cube और z cube, it means ये भी आपका किसी की क्यूब की फॉर्म में है और ये डिजिट भी आपकी किसी न किसी की क्यूब की फॉर्म में है। अब हमारे पास क्या फॉर्मूला बनता है, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था x cube plus y cube, it means हमारे पास फॉर्मूला था, यानी हमने वेरीफाई किया था क्वेश्चन नंबर 9 में x cube plus y cube को हम किस फॉर्म में राइट कर सकते हैं, एक्स प्लस वाई। ओके, यहाँ से x square plus y square और माइनस एक्स वाई। अगर प्लस का फॉर्मूला तो यहाँ पे हमारे पास इन दोनों की मल्टीपल माइनस की फॉर्म में आएगी, ताकि आपस में जब मल्टीप्लाई करें कैंसिल आउट होके एक्स क्यूब और वाई क्यूब ही हमारे पास बचे। तो this is the, ये हमारे पास फॉर्मूला की ओपन फॉर्म है। इसी की हेल्प से अब हमने आइडेंटिफाई कि हमारे पास एक्स की जगह कंप्लीट डिजिट क्या है, 27। आपका 27 को अगर आप 3 से डिवाइड करोगे 3 9 जा, और 3 से डिवाइड करोगे 3, यानी ये आपके पास 3 की पावर 3 की फॉर्म में है। तो इसको हम राइट करेंगे 3 और y हमारे पास ऑलरेडी है, तो यानी होल पावर में हमारे पास आ गया, यानी x की क्यूब हमारे पास x की जगह ये फॉर्म होगी। अब हमारे पास 125, इट मीन्स 5 की फॉर्म में है, लास्ट डिजिट 5 है तो 5 5 ज़ा 25, 25 5 ज़ा, यानी ये 5 की पावर 3 है, तो 5z और होल क्यूब की फॉर्म में राइट कर देंगे। अब हमारे पास देखो x cube plus y cube, यानी दो ही डिजिट की फॉर्म में आ गया। अब इसको ओपन करेंगे इस रूप में, हमारे पास x plus Y, x की जगह हमारे पास क्या है थ्री वाई और y की जगह हमारे पास क्या है five z into x square, यानी 3, इसको ब्रैकेट को हम एक बार बिग ब्रैकेट में रखेंगे, थ्री वाई का होल स्क्वेयर प्लस में फाइव जेड का होल स्क्वेयर और माइनस में एक्स इंटू वाई। ओके, आप इसको क्लोज करेंगे, आप इसको ओपन करेंगे थ्री वाई प्लस में फाइव जेड। अब यहाँ से इसको ओपन करेंगे 3 का स्क्वायर यानी नाइन थ्री थ्री जा नाइन, स्क्वायर मतलब 2 टाइम्स मल्टीप्लाई। ये 5 का स्क्वायर करोगे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और जेड का स्क्वायर माइनस में थ्री फाइव जा फिफ्टीन वाई जेड। तो ये हमारे पास जो x cube plus y cube की फॉर्म में था ये हमारा मल्टीपल फॉर्म में आ गया, गुणनखंड की फॉर्म में आ गया। इसी को हम फैक्टराइज फॉर्म बोलते हैं। दिस इज योर क्वेश्चन, ये हमारा आंसर हुआ। अब नेक्स्ट पार्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट पार्ट, अब इसका सेकंड पार्ट करेंगे सिक्सटीन एम क्यूब माइनस में, अब ये देखो माइनस, इट मीन्स ये हमारा माइनस का फॉर्मूला बनेगा। हमारे पास क्या है x cube minus y cube की फॉर्म में, यहाँ पे x cube minus y cube की फॉर्म में। माइनस का फॉर्मूला कैसे क्लोज ओपन हुआ था हमारे पास, एक्स माइनस में वाई की फॉर्म में था और एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वेयर और प्लस में एक्स वाई की फॉर्म में। यहाँ पे माइनस है तो बाहर माइनस का, यहाँ पे प्लस है तो बाहर प्लस का, अंदर सभी के सभी इस फॉर्म में प्लस के आएंगे आपका। अब इसी को सबसे पहले हम एक्स और वाई की फॉर्म में राइट करेंगे। एक्स और वाई की फॉर्म में कैसे राइट करेंगे, देखो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर हमारे पास किसका बनेगा, सिक्सटी फोर को अगर फोर से डिवाइड करेंगे हमारे पास सिक्सटीन और फोर से डिवाइड करोगे फोर फोर जा, यानी फोर की पावर है। और थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, थ्री हमारे पास थ्री में की लास्ट डिजिट में आ सकता है, सेवन की डिजिट में हमारे टेबल में आ सकता है, नाइन की। अब सेवन सेवन जा, पहले इसको सेवन से चेक करेंगे, थ्री फोर थ्री, सेवन से सेवन फोर जा और सेवन नाइन जा, फैक्टराइज करके देखते हैं, सेवन सेवन जा यानी से सेवन की पावर क्यूब बनता है। इट मीन्स हमारे पास ये बनेगा फोर और एम आपका होल क्यूब की फॉर्म में आ जाएगा। माइनस थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री को सेवन की पावर थ्री यानी सेवन एन होल क्यूब की फॉर्म में आ जाएगा। अब इसको हमारे पास x cube minus y cube की फॉर्म में आ गया। अब इसको ओपन करेंगे, हमारे पास वही फॉर्म एक्स माइनस में वाई माइनस में अंदर आप स्केयर करोगे, एक्स का स्केयर यानी फोर का स्केयर करोगे सिक्सटीन हो जाएगा और एम का एम स्केयर प्लस में वाई स्केयर सेवन का स्केयर करोगे फोर्टी नाइन हो जाएगा और एन का स्केयर यानी वेरिएबल का स्केयर स्केयर ही शो करोगे। फिर प्लस में four m multiply seven n यानी हमारे पास इसकी फैक्टराइज फॉर्म होगी seven n sixteen m square forty nine n square plus में ट्वेंटी एट एम एन की फॉर्म में ये आएगा। तो दिस इज योर आंसर। तो dear students, if you like our video then subscribe the channel, likes the video and press the button bell icon को, ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you, have a nice day.